मन खरेते कोरी आयल, तेरी आखांचा जायल, मन खरेते कोरी आयल, सेग जह चपादर के, तेरा दिल करता वे भायल, मन खरेते कोरी आखांचा जाखांचा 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 ज है कर दो मसलikes कि नहीं कर कर दो मसल przysz दो मराए थयांकि कि लाकाव हिसे कि यह नक्ति द मुद्टा। कि रटी थरुत आमेख कि वह यही हूए, अनने खरघए. सिब्सक्राच ठीख चारू rhुड्स हुट प्रहर्णesz रुड़? सिल्ड़ा हुटे? मैं हमेशा डांसर थी कल्यू करने से पहले और भट साब और मोहित को असिस्ट करने से पहले मैं ने मैं शामक के साथ डांसर थी बच्पन में मेरी ममी के डैद के बाद मेरी नानी ने मुझे शामक में डाला जब शामक ने शुरुआत की थी तो मैं उनके साथ टीचर बनी, 16 साल की उमर में मैं बच्चों को सिखा रही थी, उनके साथ ट्रावल कर रही थी, कोई बुरी कमपनी में नहीं पड़ी, इसलिए क्योंकि मैं डांस कर रही थी, तो डांस ने हमेशा मुझे बचाया है, उसके बाद मैंने सालसा सीखा, संदीप सुपार्कर के साथ बॉल्रूम सीखा, और काफी डांस पॉम सीखे, एरियल आर्ट्स मैं कर रही थी, मलखम कर रही थी, उद्यदेश पारने के साथ, लेकिन कुछ कमी सी महसूस होती थी, कुछ ऐसा लगता था कि मैंने मुझे एक चैनल भी शिरू करना था डांस के उपर, क जैसे आपने तारे जमीन पर देखी होगी, तो मैं तारे जमीन पर थी, मुझे राइट हैंड और लेफ्ट हैंड के वीच मैं अभी भी इसलिए मैं रिंग्स पहनती हूँ, कि राइट पता चले, लेफ्ट पता चले, मैं अभी भी अपनी उंग्लियों पर गिनती हूँ, त इस लड़की को डांस में जरूर डालना क्योंकि इसकी orientation, right, left, सब ठीक हो जाएगा तो मैं फिर भी खालीपन महसूस करती थी और पपा की death के बाद तो बहुत depression में depression में चली गई थी मुझे पता भी नहीं था कि मुझे depression है मतलब सालों का जो built up depression था ममी की death के बाद, नानी की death के बाद, पपा की death के बाद, वो एक साथ अंदर जैसे चल रहा था, हमें सिरफ भाग रही थी तो एक दिन मैं completely breakdown हुई और नुजद खान जो है, मैं उनकी बहुत शुक्र गुजार हूँ, इमरान खान की ममी उन्होंने ये मुझे में देखा और उन्होंने का तुम्हें डॉक्टर के पास जाने की जरूत है क्योंकि वो खुद psychiatrist है, तो उन्होंने मुझे एक डॉक्टर अमित कुल करनी psychiatrist के पास भेजा और उन्होंने मुझे बताया के पता है तुमने बच्पन से सब चीज़ें अंदर रखी है, तो ये जैसे तुम निकाल नहीं रही हो, तुम बोडी में निकाल लेती हो, डांस और एक्सेसाइस करके, लेकिन mentally तुम तुम वो आठ साल की लड़की ही हो, जो बड़ी नहीं हुई, इस बात का भी depression था के बॉलीवोड में जादा काम नहीं मिल रहा था, तो उन्होंने मुझे treat किया therapy दी, और उसी दोरान में दुबाई गई थी, पता नहीं कोई holiday के लिए, aerial arts learn करने के लिए, aerial silk, और उस तो उन्होंने का मैं आपको पॉल सिखाऊंगी, तो मैंने का ठीक है, मैंने को कभी किया नहीं है, तो उन्होंने पॉल क्लास मुझे दी, और उसके बाद मुझे ऐसा लगा, जैसे मुझे मेरा मकसद, जिंदगी का मकसद मिल गया है, क्योंकि पॉल में मेरा transformation हुआ, from a girl to a woman, पॉल डांसिंग, मुझे पता है क्योंकि strip bars और ये सब के वज़े से बहुत बदनाम है, लेकिन actually women के लिए और सब के लिए, अगर आप याद रखो, हम जब इतियास में, और when we were cavemen, when we were monkeys, हम लोग climb करते थे, तो climbing एक बहुत important activity है, पॉल पे डांस करना, पॉल अभी एक sport है, Olympics में, तो सिर्फ tricks नहीं होते, मतलब tricks होते हैं, लेकिन उसमें dance भी होता है, क्योंकि mind and body coordination होता है, जो I feel, इसलिए मैं बच्चों की class भी शुरू कर रही हूँ, mind and body coordination होता है, dyslexia, arthritis, osteoporosis, हर चीज़ के लिए pole is the solution, thyroid, PCOD, मुझे खुद thyroid है, PCOD था, जो चला गया, pole के वज़े से, मैं अपने pole को अपना त्रिशूल मानती हूँ, और मैं चाहती हूँ कि इंडिया में ये pole revolution, और तो के लिए, मैं चायकल हूँ या ना हूँ, हर लड़की pole करे, क्योंकि उसमें इतनी fitness है, और इतनी, इतना empowerment है, and it is so, it makes you feel so good, so strong, और pole म योगा है, जब मैंने अब्रॉड ट्रेनिंग की, मैंने देखा, यार ये तो योगा कर रहे है, ये तो हमारा है, और तो मैं अपने warm-ups, योगा के रखती हूँ, और तीन महिने में, मेरे पास 16 साल की लड़की आती है, और 60 साल की ओरते भी आती है, तीन महिने में, वो अपन कर सकती है, शोल्डर स्टैन कर सकती है, पोल क्लाइम कर सकती है, और वो खुद इतनी बदलती है, तो मेरा पोल स्टार जो स्कूल है, पोल स्टार इंडिया का मकसद यही है, if I can, you can, और I just feel only empowered women empower women, मतलब अगर आप एक strong शक्सियत हो, आप एक strong woman हो, आप एक दूसरी औरत को, मेरा दिन में यही मकसद रहता है, कि पोल के जरिये मैं एक औरत को थोड़ी strength दूँ, एक औरत को एक दिन में अगर उसे वो खुशी महसूस होती है, और वो femininity महसूस होती है, और क्यों ना हम sexy बने, क्यों ना हम अच्छे दिखे, हम यह कहते ना कि नहीं, हम आदमियों से आ thyroid, testosterone, PCOD, क्यों बीमारिया आ रही है, पहले हमारी नानी दादी को तो यह बीमारिया नहीं थी, यह सब आज क्यों आ रहा है, क्योंकि औरतों की तरह behave नहीं कर रही है, हमें औरत बनना जरूरी है, और we are the land of the कामा सूत्रा, तो क्यों ना हम वो देवी energy जो है, वो जो फेमिलि के आएं, और बहुत जरूरी है कि हम औरते ही रहे, और be sexy, be beautiful, मैं तो अपने students को बोलती हूँ, कि जब आपको कुछ नहीं होता ना, दिन में lipstick लगा के बैठ जाओ, काजा लगा के बैठ जाओ, कुछ मत करो, feel beautiful, रोज उठो, आइने में देखो, एक heart बनाओ, मैं तो अपने आइने में एक heart बनाती हूँ, red lipstick के साथ, और मैं उसमें देख के बोलती हूँ, smiley, you are beautiful, और मेरा पोल, सची मेरा अत्रिशूल है, क्योंकि जब मैं उस पे, मेरा best friend है, मुझे किसी की जरूत नहीं है, ना कोई friends, ना कोई family, मैं सिरफ अपने पोल के साथ, इतनी खुश होती ह exercise करके, dance करके, so I feel this is the need of the hour for Indian women, और ये हमारे culture में रहा है, मलखम हमारा था, पेश्वाज ने जासी, रानी की जासी मलखम करती थी, हाँ, मलखम था wrestling के लिए, मलखम, कलरी पाईतू, ये सब थे, हमारे arts जो British के रूल में दब गए, लेकिन मलखम भी पोल ही तो है, तो हमारी history में रहा है, हाँ, एक time पे कथक भी बदनाम था, एक time पे belly dancing भी बदनाम थी, पोल बदनाम था, लेकिन अभी sport बन गया है, कथक मोगल राज में बदनाम था, belly dancing बदनाम हुई, but actually it is a dance for the goddess, जो लड़किया belly dancing करती है, वो naturally conceive कर सकती है, पोल dancing भी जो लड़किया करती है, वो thyroid, PCOD और बहुत जो women related problems है, वो fight कर सकती है, मैंने खुद किया है, और natural delivery कर सकती है, so I think it is very important आपके core को strong करता है, आपके mind को strong करता है, आपको happy beautiful feel करवाता है, so इसलिए मेरा change हुआ, change over हुआ, और मैं बहुत सहमी सी, बहुत डरी वी, बहुत प्रोटेक्टिट फैमली में थी, कल्यूग में जिस रूप में आपने मुझे देखा, मैं वैसी ही थी, तो industry के धक्के, मैंने बहुत सहा है, उस से निकल के ये रूप धारण करना, मैं सिरफ pole dancing और अपने pole fitness और pole star को ये credit दे सकती है, वो कौन सा दोर आया जब आपको लगा कि मैं आप लेगे बढ़े है, कौ मेरे डायड की death week 2010 में, जब काम नहीं मिल रहा था, अच्छा काम नहीं मिल रहा था कल्यूग जैसा काम नहीं मिल रहा था 2007 में, जब मेरी नानी की death week 2012 में, एक दोरान ऐसा भी लगा, मतलब मोहित आगे बढ़ रहा था, इमरान आगे बढ़ रहा था, मेरी family में सब आगे मुझे खुद की शक्सियत बनानी पड़ेगी, मुझे खुद अपने पेरों पे खड़ा करना होगा, मैं किसी के लिए इंतजार नहीं कर सकती कि मुएत मेरे ले एक film लिखेगा, या इमरान मुझे लॉंच करेगा, या बद साब कुछ और करेंगे, मैं थग गई थी वेट क करते हैं और तब उस दौरान डिप्रेशन से निकल के मुझे मेरा पॉल मिला, क्या आद भी आपको लगता है कि लेप माइलाओं के लिए बॉलर इंडरिश्टी में बहुत प्रागल है, मैं के लिए भी श्रगल है, सब के लिए प्रागल है, बहुत जरूरी है, बहुत अगर देखो शारुक खान, दिलिप कुमार सब फैमिली से निया है, सुबाज गाई, बहुत लोग इंडास्ट्री में, आपको पता टाइमिंग, लख, जैसे ये मेरा टाइमिंग था, पॉल में रेविल्यूशन करने का ये मेरी जौनी थी, आपको अपनी जौनी डूनी है अगर फिल्म इंडास्ट्री में नहीं हो रहा है, तो आजकल कितनी चीजे हैं, वेब सीरीज हैं, टेलिविजन हैं, कितने और ड्रामा हैं, मुझे स्टेज बहुत पसंद है, मैंने एक प्ले भी किया था, कॉमेडी डबल ट्रॉबल, फिलाल फिल्म, पोल पहले आता है, उस कितनी प्ले को थोड़ा वक्त दो, अपने लग को अपने टाइमिंग को आजमाओ, अगर नहीं हो रहा है, तो शायद आप किसी बेटर चीज के लिए बने हो, स्टैज ऐसे रहा हैं, किसी बटर चीज के लिए बने हो, तो आप ने मैं अपने इंसिडिन्ट से बता सकती हो, क एक पर चीज चीज़ कह सकती हूझ मैं लेख वे न है तो फिली न जो बहुत प्रॉब्लम्सुट्ट्स आते हैं जो बोलता है कि मैं जा रही हूझ मेरे हस्वेंड को मैं बोला है मेरे हस्बेंड को मैंने बोला है मैं मॉर्निंग यारी हुआ हुझ लेकिन मैं आपका class और time पे आते हैं और class करके जाते हैं पैसे दे देते हैं लेकिन वो कहते फ्लीज मेरा video out मत करना मैंने का पागल अपना video out करके अपने husband को दिखाओ वो और तुमारे पीछे पागल पड़ेगा किसी और के साथ नहीं चाएगा और ये क्यूँ एक धबा पड और बॉबी से सीखने के लिए बॉबी पहली एक डांसर थी, ज़रने olur को strip baat से निकालकर कॉंपटिशन में डाला तो जब उन्होंने कॉंपटिशन में डाला उन्होंने फूरा अपना जैसे जो dance था वो निकाल दिया उसने सिरफ tricks रखे जैसे हम tumble कर रहे हैं या कुछ कर रहे हैं लेकिन फिर उसकी और अभी pole sport ने नया rule निकाला है कि आपको dance भी करना पड़ेगा आपको tricks भी करने पड़ेंगे आपको flow work भी करना पड़ेगा चैर भी करना पड़ेगा तब ही आप clear कर सकते हों तो इसका मतलब हर चीज़ dance बोलो या pole में flow work होता है tricks होते हैं क्योंकि अगर आप सिर्फ tricks करो तो आप circus में भरती हो जाओ उसमें art क्या है tricks तो मैं आपको कल सिखा सकती लेकिन उसको dance के साथ डालना वो बहुत जरूरी है तो I think हमें इसे positively pole fitness कहना चाहिए और जरूर इंडिया में I am so sure इंडिया में ये आगे बढ़ेगा और लड़कियां बहुत जल्दी मेरे students ही अपने videos निकालेंगी वो अपने खुद के मतलब boldly कहींगी मेरी sister-in-law थी कल में गई थी अपनी मासी के घर पे और मेरी sister-in-law मेरी मासी को कह रही थी मतलब उनकी तो वो क्या हुई क्या बोलता है उनकी वो बहु हुई तो वो मेरे साथ pole dancing कर रही है और उसने सीधा अपनी मदरिनलोव मेरी मासी को कह दिया कि मुझे अपने मम्मी मुझे अपने रूम में पोल डालना है तो मेरी मासी करी थी क्या रबश तुमको रूम में क्यों पोल डालना है मुझे तो मैंने का वा मैंने का मासी यह है मेरा जब हर घर में लड़की पोल डालेगी तो उसका हजमन भाहर कियो जाएगा अज भी हमारे भारत में कई समाजों में जो पोल डांस करते हैं तो उन सुब के बार में क्या कहने तो उन्हों कि वो अनेडुकेटेड है उन्होंने पोल फिटनिस की नहीं है मैं चाती हूँ कि मैं इसलिए पोल को लेके विलिजिस में जाना चाती हूँ बॉम्बे से बाहर सूरत, एमदबाद, इनफाट मुझे कॉल जाते हैं सूरत, एमदबाद, पूने से कि आप यहाँ पे पोल स्कूल खोलो, भार और लोग करना चाते हैं तो मैं तो विलिजिस में और महिला आश्रमो में लोग जाके पोल करवाना चाती हूँ उनको ताके वो स्ट्रॉब करें और उनको लगे के भाई ये तो हम कर सकते हैं और वहाँ की महिला है विलिजिस में तो और बेटर करेंगी मैंने अपनी लड़की पलवी जो मेरे ले काम करती है वो बैंगलोर के एक छोटे गाउं से है तेलगू है मैंने उसको अपने नाइट पे मेरी जो बरलेस्क नाइटी मैंने उसको डांस करवाया तो उसने तो अपना मंगल सूतर अपना सिंदूर साब डाल के उसने डांस किया मैं आपको उसका video भी भेज सकते हूं और वो आज एक नई नई लड़की है आज जल्वार कंवी से ज़यादा मतलब यह पहनती है वह बीधिये करथी है अपने हज़्ाईबंटे वह प्राइल मैंडम आप मुझे और कब सिखाऊगे कि तो अंगति हुझेी काफे डिरिकल्ट होता है देखने में इसके फिटने कि इतना है पाइस रखते है और फिट रखने के लिए पोल के लिए सबसे ज़ादा जरूरी है एक बार आप पोल डांसिंग करो तो आपको जिम की जरूरत बिल्कुल लिए तो जिम में जो आप 50,000 बढ़ते हो वो मुझे तो आपको क्योंकि आप खुद का बॉडी वेट उठाते हो तो पोल डांसिंग में आपको योगा जरूरी है मैं योगा करती हूं या काडियो वैस्कुलर या रणिंग या वोकिंग जिस दिन आप पोल करते हो उस दिन कुछ मत करो प्रोटीन जादा खाओ मैं खाती हूं प मैं वही करती हूं और डांस करो मस्त रहो खुश रहो बस खुशी बहुत जरूरी है पोल के बाद कमाल की नींद आती है इसके अलाव में दूबली जा रहे हैं इस तरह का होने वाला है पता नहीं मैं बहुत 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 excited हूं मेरी फेवरिट टीचर जिनका नाम ह मैं मेरी ओन क्रैम को मुझे फॉलो भी कर रही है तो मैं बहुत इंस्टाग्राम पे पोस्ट करने से पहले मैं तो डर जाती हूं और के वो मुझे फॉलो कर रही है और वो जैसे पोल की अमिता बच्चन है और वो महां पे होने वाली है और उसके इलावा बहुत बढ़ी टी तो मैं चाहती हूँ कि मैं उन टीचर्स को यहां लेकिया हूँ उनको लगता है इंडिया में साप है, बेल है और कैमल है लेकिन पोल नहीं है तो मैं वो बिलीव नहीं कर रही है कि पोल मैंने शुरू किया है तो जब मुझने बीलीव करेंगी और यह जब अवरनेस पहल सब्सक्राइब정 करेंगी हुँ。 मैं मैं आधकर अपति होगाइब के लिप ऑप आटने सब्सक्राइबनी मुझने करना है कि अबना है गराम्टी फिर्डीशन के लिए लागाấu टाएब Mode-team तो दिफिकल्ट होता है लेकिन माइन यू जो जो ओलम्पिक्स जीती हैं लेडीज वो 50, 60, 70 जीती हैं तो मुझे मेरे बास वक्त है हो सकता है at the age of 50 या 60 मैं पोल स्पोर्ट जीतू या कहीं आ जाओ बट यह मुझे करदा है अपने लिए इससे कुछ होगा नहीं मतलब जीत ग जार पास्ट कर दीत कास्ती है मैं टेज क्या हू